स्वागत है आपका टुडे Current Affairs में। शुरू करते हैं आज का प्रश्न। आईआईटी मद्रास का नया कैंपस किस देश में शुरू किया जाएगा? A Nepal, B Bangladesh, C श्रीलंका, D Bhutan. Answer C श्रीलंका। Explanation श्रीलंका के शिक्षा मंत्री डॉक्टर सुशील प्रेमजयंता ने कहा है कि श्रीलंका के कैंडी में आईआईटी मद्रास का नया कैंपस शुरू किया जाएगा। ये प्रस्ताव श्रीलंका के राष्ट्रपति रानिल विक्रमसिंघे द्वारा वित्त मंत्री के रूप में पेश किए गए बजट 2024 का हिस्सा था। इससे पहले आईआईटी मद्रास ने नवंबर 2023 में तंजानिया में अपना एक कैंपस शुरू किया था। अगला प्रश्न, हाल ही में कर्नाटक उच्च न्यायालय ने किस बांध के पास खनन गतिविधियों पर प्रतिबंध लगा दिया है? A Hemavati, B Krishnarajasagar, C Linganamakki, D Tungabhadra. Answer B Krishnarajasagar. Explanation कर्नाटक उच्च न्यायालय ने मांड्या जिले में कृष्णराजसागर केआरएस बांध के 20 किलोमीटर के दायरे में सभी खनन गतिविधियों पर प्रतिबंध लगा दिया। केंद्रीय खनन और ईंधन अनुसंधान संस्थान वर्तमान में बांध सुरक्षा सर्वेक्षण कर रहा है। विशेषज्ञों द्वारा अध्ययन पूरा होने तक सभी खनन गतिविधियों पर प्रतिबंध रहेगा। कृष्णराजसागर जलाशय मांड्या जिले के शुष्क क्षेत्र में लगभग एक लाख पच्चीस हजार एकड़ भूमि की सिंचाई के लिए पानी की आपूर्ति करता है। अगला प्रश्न,
भारत के पहले डार्क स्काई पार्क का खिताब किस टाइगर रिजर्व को मिला है? A पेंच टाइगर रिजर्व, B Kaziranga टाइगर रिजर्व, C Kamlang टाइगर रिजर्व, D Namdapha टाइगर रिजर्व। Answer A पेंच टाइगर रिजर्व। Explanation Maharashtra का पेंच टाइगर रिजर्व भारत का पहला और एशिया का पांचवां डार्क स्काई पार्क वाला टाइगर रिजर्व बन गया है। डार्क स्काई पार्क से रात्रि आकाश की सुरक्षा करने और प्रकाश प्रदूषण को कम करने में मदद मिलती है। अंतर्राष्ट्रीय प्रकृति संरक्षण संघ आईयूसीएन प्रकृति संरक्षण और संरक्षित क्षेत्रों में पारिस्थितिक को बनाए रखने के लिए प्राकृतिक अंधेरे को संरक्षित करने के महत्व पर जोर देता है। अगला प्रश्न।
स्वच्छ सर्वेक्षण 2023 में किन दो शहरों को सबसे स्वच्छ गंगा शहर का अवार्ड मिला है? ए. कानपुर और प्रयागराज, बी. प्रयागराज और गाजीपुर, सी. वाराणसी और कानपुर, डी. वाराणसी और प्रयागराज। आंसर डी. वाराणसी और प्रयागराज। एक्सप्लेनेशन उत्तर प्रदेश के वाराणसी और प्रयागराज को सबसे स्वच्छ गंगा शहर के रूप में चुना गया है। मध्य प्रदेश में महू छावनी बोर्ड को सबसे स्वच्छ छावनी शहर का पुरस्कार मिला। साल 2016 से स्वच्छ भारत शहरी मिशन के तहत केंद्रीय आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय द्वारा आयोजित स्वच्छ सर्वेक्षण शहरी स्वच्छता और साफ सफाई पर दुनिया का सबसे बड़ा सर्वेक्षण है। अगला प्रश्न।
समुद्र पर बने भारत के सबसे लंबे पुल का उद्घाटन किसने किया? A Amit Shah, B Rajnath Singh, C Anurag Thakur, D Narendra Modi. Answer D Narendra Modi. Explanation PM Modi ने समुद्र पर बने भारत के सबसे लंबे पुल का उद्घाटन मुंबई में किया। मुंबई को नवी मुंबई से जोड़ने वाला ये ब्रिज भारत के पूर्व प्रधानमंत्री स्वर्गीय अटल बिहारी वाजपेयी के नाम पर अटल सेतु रखा गया है। अटल सेतु 21.8 किलोमीटर लंबा है और इसमें छह लेन हैं। इस पूरे प्रोजेक्ट में 18,000 करोड़ रुपए खर्च हुए हैं।